नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त परदीव कुमार बागड़े आपका इस कारिकम में स्वागत है जिस कारिकम का नाम है आपकी फर्माईश दोस्तों आपके फर्माईश में आज मैं आपको बताऊंगा सब्जा जहां दोस्तों सब्जा को खाने से कौन कौन से भीमारी खतम होती है इसको खाने का सही तरीका क्या है कब खाए कितनी मातरा में खाएं क्या नुक्साने संपूर्ण जान कर दूँगा दोस्तों अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो आप से रोद है कि आप इसे लाइक करें वीडियो के नीचे रैट कलर का बटन है उसे दबा के सब्सक्राइब करें बाजमेक बैल है उसे भी दबाएं ता यनौ को कुले होते हैं अगर रात को सूने से पहले जिहां एक गलास पानी में एक चमच जो है यह सबजा है इसको भिगो दे भीगने के बाद ऐसे मोटा हो जाएगा जैसे कि आप देखने लेगे इस तरफ से दानेदार हो जाएगा तो इसको सुवेरे ले ले दोस्तों आज कल के डिट इस समय जो है लोग मोटापा वजन कम करने के लिए कईयो पैसे कईयो रुपिये खर्चा करते हैं लेकिन वजन कम नहीं होता अब यह बिलकुल आसान और घरेल उपाय है सब्जे के सीट का सेवन करने के लिए मैंने आपको बताया बड़ा एक चमच ले और अगर चोटा चमच ले रहे हैं तो दो चमच ले लिए रात को विगव दे सुवन वजो को शहद और नेबू के साथ ले ले तो यह इसमें आप शहद एक चमच शहद और एक नेपू विजन कम करने मतलब यही है कि इसको खाने से क्या होता पेट बहरा बहरा लगता है और इससे भूक नहीं लगते हैं और जब आपको भूक नहीं लगेगी तो आपका धीर धीर वजन बहुत अपने आप कम होने लगा पीजी ओडी की समस्या से अगर माताय बहने जूज रही है तो क्या करें रात को एक चमच जो है इस बीज को जो है सब्जे को जो है भिगो दें पानी में और सुबह खाले पेट गुंगुने पानी के साथ ले सकते हैं क्योंकि आपको करना क्या है इस तरह से बीज करना और इसको जो है गुंगुना पानी के साथ लेना है आपको इससे जो आपकी प्रियेट की समस्या है वो दूर हो जाएगी हार्मोन समस्याओं को कंट्रोल करने में मदद मिलती है समझे सीट में प्रोटीन, मिनरल्स, विटामिन्स और ओमेगा 3 फैट एसिट मौझूद होता है जिससे PCOD की लक्षणों को दोर किया जा सकता है अगर आप कब्जे से परसान कब्ज से परसाने जिया है दोस्तों अगर आप पेट खराब चल रहा है कब्ज रहता है तो उसके से लिए क्या करें रात को सोने से पहले एक ग्लास दूद में भीगोती हुए सब्जेक सीट का पेष्ट डाले और पीए कब्ज की समस्या से रहत मिलेगी अगर आपको दूद पीने से गैस होती है तो गुन गूने नीमवू पानी के साथ भी सीट का सेवन कर सकते हैं पाचे अधर के लिए सब्जेक सीट का सेवन फायदे बंद पाना जाता है अपाच गैस करब्ज पेट के दर्द पेट में दर्द हो जाता है वो इन समस्याओं स से आपको निश्ची त्राहत मिलेगी बाल और तुशा से जो भी संब्दित बिमारिया होती है उसके लिए सब्जे बहुत फायदे मन्द है सब्जे सीड में प्रोटीन आपकी तुशा को ग्लोब जो है वो बढ़ाएगा हैर फॉल को रोकेगा तो आपको करना क्या है ये भी जान लीजिए सब्जे सीड से जो है होने वाले जो आप जब सब्जे सीड से पेस्ट बनाते हैं इन बिल्जो को कि पेस्ट को जो है आप अपने चेहरे पर फेस्ट पैक की तरह इस्तवाल करें या फिर बालों पर हेर पैक की तरह इस्तवाल करें इससे क्या होगा सब्ता में तीन बार आप करेंगे तो आपके जो चेहरे का ग्लोब आपसा जाएगा और आपके बाल अगर अगर सपेद है तो वो काले हो जाएंगे जड़ रहे हैं तो ठीक हो जाएंगे रूसी से समब्दित समस्या समाप्त हो जाएगी कैलेशियम का स्रोथ है तो अगर आपको हड्डियों से सम्ब्दित कोई भी समस्या है तो आप इसको लिजिए या आपके कैलेशियम को जो है दूर जो शरीर में केलेशन खतम हो गया है उसको जो है यह पूरा करेगा एक चमच सब्जाश सीट के सेवन करना है आप चाहें तो इसको सब्जी सूप या फिर दूर या किसी भी खाने वाली चीज मिला के ले सकते हैं तो दोस्तों कोई वी जी अत्यदिक मातरा में खाने से नुकसान होता है ये भी आपको बता दूं तो आप जो है इसका शिवन जो लगातार एक मेहने कर सकते हैं एक मेहने के बाद आप कम से कम दस दिन का गैब दे और फिर उसका लेने लगें सिंपल तरीका यह है दोस्तों कि रात को जो है दो चम्मच आप जो है सब्जे का जो बीज है जिसे हम तुलसी का बीज भी कहते हैं इसको भीगा लें साधे पानी में और सुवेरे ले ले यह है अगर आप चेहरे और बाल के लिए सुच रहे हैं तो इसको जो है भीगा ले पहले इसका पेष्ट बना ले सब्जे के बीच का और फिर उसको जो है पानी में भीगो दे उसका दूसे चेहरे पे और अपने बालों में लगाएं तो इससे आपको निशिद लाब मिलेगा उमिद करता हूं मैंने आपको जो जानकारी दिये वह आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी तो इसी के साथ अपने दोस्त पर दिपकुमार बागड़े को इसका करम सुझाने की अजाज़त दीजिए नमस्कार के तो सुझारी एक अच्छी होगे लागड़े एक वागड़े का याचार पर फिसक्त युभ्ड़े